आज बनाऊँगी मैं gehu ke aate se biscuit, जिसे हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे, एकदम मार्केट जैसे और एकदम डिजाइनदार। और इन्हें आप महीनों तक भी स्टोर करके रख सकते हैं और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। और आप इसे बहुत ही आसान तरीके से बना लेंगे, सिर्फ एक कटोरी आटे से। और आप देख ही सकते हैं कितने क्रंची और कितने क्रिस्पी biscuit बने हैं।
मैं दिखाती हूँ।
Hello guys, welcome to my channel reetukiduniya, हर हर महादेव। चलिए recipe शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे एक बर्तन जिसमें मैंने पानी डाल लिया है आधा गिलास। उसमें हम दो बड़े चम्मच चीनी डाल लेंगे और इस चीनी को डाल के एक साइड में रख देंगे। अब हम एक लेंगे परात और इसमें लेंगे हम एक कटोरी गेहूं का आटा। अब हम उसी कटोरी से आधा कटोरी लेंगे सूजी, यानी बारीक सूजी। इसे हम अच्छे से आटे और सूजी को मिला लेंगे। अब इसमें हम कोई भी ड्राई फ्रूट यूज कर सकते हैं। ये मैंने तीन से चार बादाम ली है जिनको मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। आप कोई भी ले सकते हैं, काजू भी ले सकते हैं, किशमिश, आप कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। अब हम लेंगे एक बड़े चम्मच बूरा। आपके पास बूरा नहीं है तो आप चीनी को भी मिक्सी में पीस सकते हैं, यानी उसका बिल्कुल बारीक पाउडर बना सकते हैं चीनी का। अब इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे, यानी कोई गांठें हैं उसे अच्छे से हम फोड़ देंगे। तो ये देखिए, अब इसमें हम उसी कटोरी से एक चौथाई कटोरी लेंगे घी, यानी हाँ एक कटोरी आटा है तो उसका हम चौथाई हिस्सा कर लेंगे घी का। तो ये देखिए, इसमें हम घी को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसमें घी की जगह रिफाइंड ऑयल भी यूज कर सकते हैं। और इसे हमें अच्छे से मिला लेना है। घी को हमें अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेना है। जब देखिए आप इसके हाथ से मुट्ठी बांधेंगे और वो एकदम ऐसे बंधी रह जाएगी, तो यानी हमारा जो अच्छे से घी है वो मिल गया है। और जो ये बिखर रहा है तो वो समझे कि ये अच्छे से नहीं मिला है। तो ये देखिए हमारा जो घी अच्छे से मिल गया है और अब ये अच्छे से तैयार है। यो आपका ऐसे नहीं बनता है मुट्ठी तो आप उसमें थोड़ा सा हल्का सा घी और डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमने जो शुरू में चीनी और पानी को डाल के रखा था, तो इस ये शुगर का पानी है जो हम इसमें डाल देंगे।
हमने दूध का यूज इसलिए नहीं किया क्योंकि दूध का यूज करते तो हम इसे महीनों तक स्टोर करके नहीं रख सकते थे डब्बा भर के, क्योंकि वो एक से दो दिन में ख़राब हो जाते क्योंकि उनमें दूध पड़ा हुआ होता। तो इन इन biscuit को हम महीनों तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। एक बार बनाएं और महीनों तक खाएं। तो ये देखिए, इसी हम शुगर पानी से इसको अच्छे से आटे को गूंथ लेंगे। जैसे हम रोटी का आटा गूंथते हैं, इस तरीके से हम इसे गूंथना होगा। बस हमें ये ध्यान रखना है आटे गूंथते टाइम कि हमें आटा टाइट गूंथना होगा। और हाँ गाइज, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, video अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि आपको नेक्स्ट video की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप ऐसी नई नई recipe video देखते रहें। तो ये देखिए, हमने अच्छे से आटे को गूंथ लिया है। अब इसका में से हम एक पेड़ा बनाएंगे। जैसे हम रोटी का पेड़ा बनाते हैं तो इस तरीके से हम एक बड़ी सी लोई बना लेंगे और इसे बेलन के सहारे अच्छी सी एक इसकी बड़ी सी रोटी बना लेंगे। और हाँ गाइज, आप इन biscuit को बना के कहीं भी आप सफ़र में जा रहे हैं या कहीं भी जब घूमने जा रहे हैं तो आप इन्हें ले जा सकते हैं और ये बहुत ही क्रिस्पी एकदम क्रंची biscuit बन जाते हैं। तो ये देखिए, मैंने एक टिफ़िन लिया है, आप कुछ भी ले सकते हैं, कोई भी ढक्कन ले सकते हैं, तो उसकी सहायता से आप इन्हें कट कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने इनको इस तरीके से कट कर लिया है। ये बहुत ही आसानी से कट जाते हैं। अब इन्हें हम एक्स्ट्रा जो आटा है उसे हटा लेंगे और अपने biscuit को प्लेट में रख लेंगे। इस तरीके से हमें आटे को हटा लेना है और इसी आटे से हमें दोबारा से biscuit बना लेने हैं। तो अब इन पे हम डिजाइन बनाएंगे जिससे कि देखने में एकदम मार्केट जैसे लगे और आपके बच्चे खाएं तो वो भी एकदम खुश हो जाएं, उनको लगे ही ना कि आपने घर पर बनाए हैं। तो ये देखिए, मैं एक गिलासी ली है, मैं उस गिलासी की सहायता से इस पर डिजाइन बना रही हूँ। तो आप इस तरीके से डिजाइन भी बना सकते हैं। ये देखिए, आपको एकदम से देखने में लग रहे होंगे एकदम मार्केट जैसे। आप इन biscuit को मेहमानों को भी दे सकते हैं और आप अपने बच्चों को भी बना के इस तरीके से टिफिन में दे सकते हैं।
तो ये देखिए कितने आसानी से हमारे biscuit बनके तैयार हो गए। तो चलिए इन्हें अब हम फ्राई कर लेते हैं। तो ये मैंने गैस पर कढ़ाई रख ली थी और इसमें मैंने ऑयल डाल के पहले से ही गर्म कर लिया था। तो अब इन्हें हम धीमी आंच पे फ्राई कर लेंगे। इन्हें हमें हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करना है, क्योंकि हाई फ्लेम पे फ्राई करने से ऊपर से तो अच्छे से सिक जाएंगे पर ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे, तो ये खाने में बिल्कुल भी क्रिस्पी नहीं लगेंगे। तो इन्हें हमें धीमी आंच पे ही फ्राई करना होगा। तो ये देखिए अपने आप ही हमारे biscuit ऊपर उठ के आ गए हैं और एक साइड से अच्छे से फ्राई हो गई हैं, यानी अच्छे से सिक गई हैं। तो ये देखिए इधर से दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो अब इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और देख सकते हैं आप कितना अच्छे से कलर आया है और एकदम मार्केट जैसा। आप ऐसे बना के किसी को भी खिलाएंगे तो किसी को यकीन भी नहीं होगा कि आपने ये घर पर बनाए हैं। तो ऐसे ही हम दूसरा बैच फ्राई कर लेंगे और इसी तरीके से हम सारे आटे के biscuit बना के फ्राई कर लेंगे। तो बस आपको यही ध्यान रखना है कि इसको आपको हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है, इसको हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे फ्राई करना है। पहले हमें लो पे करना है, फिर हल्का सा इसे बाद में हमें मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। जितना आपको ये देखने में अच्छा लग रहा है ना, उससे तो दुगना ये खाने में टेस्टी लगेगा। यकीन मानिए आपने एक बार बना लिया ना तो आप बाहर से लाना भूल जाएंगे और घर पर ही बना के खाएंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ना हमारे biscuit, और कितने आसान तरीके से बन भी गए हैं। और इन्हें हम एक कटोरी आटे से बनाया है। तो आप भी ऐसे ही एक कटोरी आटे से biscuit बना सकते हैं, एकदम क्रिस्पी क्रंची। तो ये देखिए मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ कितने आसानी से टूट जाता है। और ये देखिए अंदर तक अच्छे से सिक गया है और दोनों साइड से अच्छे से सिक गया है। तो हमारे biscuit एकदम खाने के लिए रेडी हैं। और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितने क्रिस्पी बने हैं, कितनी अच्छी इसकी आवाज़ आ रही है, आपको सुनाई दे रहा है ना?
मैं दिखाती हूँ।
तो एकदम मार्केट जैसे। तो चलिए आप देरी ना करें, आप भी biscuit बनाएं। और आपको video कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएं और लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए हर हर महा।